दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। गुजरात विधानसभा चुनाव पहले चरण का मतदान नज़दीक है और मुस्लिमों की चुप्पी सीधे तौर पर इशारा कर रही है कि इस बार कुछ अलग ही नतीजे आने वाले हैं गुजरात विधानसभा चुनाव के। गुजरात में मुस्लिम आबादी महज 10 फीसदी है, लेकिन गुजरात विधानसभा चुनाव जैसे मुसलमानों के इर्द गिर्द सिमट आया हो। तीन पार्टियां बीजेपी, congress, आम आदमी पार्टी मुख्य रूप से चुनाव लड़ रही हैं, लेकिन बीजेपी नेताओं के बयान सुने तो लग रहा है कि चुनाव बीजेपी बनाम मुसलमान हो रहा है। मीडिया का एक बड़ा वर्ग भी इस तरह की तस्वीर पेश करने में जुटा है। मुसलमान चुप हैं, वो कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रहे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और कथित मुस्लिम परस्त असदुद्दीन ओवैसी गुजरात दंगों से लेकर आफ्ताब पूनावाला, दाऊद इब्राहिम मजार को चुनावी जुमलों में लाए, लेकिन मुसलमानों की कोई प्रतिक्रिया नहीं आई। लेकिन मुस्लिम बहुल इलाकों में भी मुस्लिम मतदाताओं के दिल की बात जानना टेढ़ी खीर साबित हो रहा है। टीवी चैनलों के रिपोर्टर माइक लेकर सारा दिन मुस्लिम बहुल इलाकों में घूम रहे हैं, लेकिन मुस्लिम हैं कि अपने मन की बात बताने को ही तैयार नहीं हैं। राजनीतिक विशेषज्ञों की माने तो उनका कहना है कि मुस्लिमों की यह चुप्पी सीधे तौर पर इशारा है कि सभी मुस्लिम एकजुट हैं और बीजेपी को बड़ा झटका देने की तैयारी में हैं। राजनीतिक विशेषज्ञ कहते हैं कि अगर मुस्लिमों ने एकजुटता दिखाई तो बीजेपी का गुजरात की सत्ता से बाहर होना एक हद तक तय है। देख सकते हैं मुस्लिमों की चुप्पी गुजरात विधानसभा चुनाव 2022 में अहम साबित हो सकती है। ये बड़ी खबर Breaking News दोस्तों इस समय की निकल के आई। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी का वीडियो देख।